हे गाइज वेलकम बैक मैं यूटूब चैनल आज की जो रेसिपी है वह है बहुत ही टेस्टी जी हाँ आज हम आज से सेर करेंगे फ्राई राइस की रेसिपी जो की अकसर घर में चावाल वगरा बच जाता है या फ्राई राइस ऐसी कुछ खाने का मन कर जाता है तो हम बनाते है तो चलिए स्टार्ट करते इसको बनाना बहुत ही इजी है बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाएगा तो यहां पर मैंने कुछ सब्जियां कट करके रख ली है जैसा कि आप देख रहे हो आपके पाद जो भी सब्जी आप लेवल हो आप यूज कर सकते हो यहां देखिए प कृट लिया है तीक के अलबा मैंने यहां आध्यां करती है क्ट ली इ vrij मिटे हो अब हम लोग आपके सब्जी यूज कर सकते हो दिया है कोई बास मेती चावल नहीं है नॉर्मल जैसे घर पर बनाते हैं चावल वगड़ा का फ्राइड इस्त वसे मैंने बनाया है अब हम लोग यहां पर एक कणाई में ओयल एड कर लेंगे मस्टरड ओयल लिया है मैंने उसके बाद यहां पर जीरा एड करेंगे और यहां पर काली जो भी जोला पांट था ना Iggy to लोटो आ जो भी एक कर लेंगे ठिकेंडिया यहां पर प्याच को जो हम लोगने लंबी कर्ण कि लिए पहले ही और इससे भूना है मैं । भी ही है जब यह भूं जाय यहाँ पर टमाटर को एड़ कर लेंगे इसको भी हमिश्च छी मेहां मैं यहां ने ग्रीन चिलिध deste लिधे बूल गए तीसलिए रही तौह कुछ मखस बर्डर भी उसको के साथ हम लोगों नहीं जो आलु कट करके रखा आ वह आलु भी ऐड़ कर देंगे ताकि यह भी पक जाया के बहुं टाइम ही इसको भी नहीं हूं लेंगे उसके साथ हम लोगों सुखा मसाला ड kl किया है फ्रेंश तो इसमें थोड़ा पानी ukraf They क्योंकि जब पानी एड़ करते मसाला जो फूल जाता है ना तो क्रीमी टेक्सर जो आता है ना बहुत ही अच्छा होता है तेस्ट हम लोग इसको थोड़ा पका लेंगे उसके जब वाइल आने लग जाना तेहां बीस जो हम लोग नहीं रखे थे ना वो भी एड़ कर देंगे अब भी हमारा सीमला मेच और पतागोवी बाकी है उसको कब आट करना है मैं बताऊंगी यह देखिए यह हमारा आलू अलू सब हो गया और पानी भी जो हम लोग ने एड़ किया था ना वह भी सुग गया है आलू हमारा पक गया है और हमारा बेंस भी पक गया है अब हम अब लोग कोई से पकाना नहीं है तो यह देखिए यह दिखाती है यह भून भून गया है तो हम लोग यहां पर चावल एड कर देंगे चावल एड करने के बाद हम लोग इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और जो इसमें मतलब जो टेस्ट आएगा ना खाने पे व क्यामन कर रहा है ना कि आप भी बना के खाओ तो फ्रेंट्स आपको यह वीडियो कैसी लगी जरूर बताना केमेंट्स करके अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज ऐसी ही ईजी और जटपड बनाने वाली रेस्पी देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर रेडी हुआ है आपको सायर ऐसे समझ में नहीं आएगा आप जब बना के देखो के ना तभी आपको समझ में आएगा हम लोग इसे जो है अब प्लेटिंग कर लेते हैं यह रिखिए मैं आपको कल्चुल से उठाके दिखा रही हूं कितना क्रिस्पी और कितना अच्छा बन बाइबाया